अस्सलाम वालेकुम welcome back to Zaika apne kitchen ka। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि एक जैसा नाश्ता देख देख कर खा खा कर पूरी तरीके से आप बोर हो चुके हैं? तो इसलिए आज मैं आपके लिए एकदम से नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज जो नाश्ते की रेसिपी मैं लेकर आई हूँ वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, यूनिक और आसान से नाश्ते की रेसिपी शेयर करूँगी, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और यूनिक भी है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लेना है एक कप के करीब बेसन। जी हाँ फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर बेसन का इस्तेमाल किया है और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब साबुत धनिया। जो बीच वाला धनिया होता है उसको हमने हाथों से अच्छे से क्रश कर लिया है और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। नमक को हमने इसमें डाल देना है और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब पिसी हुई लाल मिर्च। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें अब जाएगा एक चम्मच के करीब पिसा हुआ धनिया पाउडर। साथ ही में इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच के करीब पिसा हुआ गरम मसाला। गरम मसाले को हम इसमें ऐड कर देंगे और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और साथ ही में इसमें जाएगा एक चम्मच के करीब सूखा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच के करीब सूखा हुआ धनिया का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो ताज़ा धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको हम चम्मच की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी के करीब दही। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच के करीब दही का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर हमने ताज़ा दही का इस्तेमाल किया है, खट्टा दही हमें बिल्कुल नहीं लेना है। इसको भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि दही और जो बेसन सारे मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल डालना इसमें ज़रूरी है, आप इसको स्किप ना कीजिएगा। ऑयल को हमने डाल दिया है और हम हाथों से अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पर पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, हमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो यहाँ पर हमने इसका जो डो है बनाकर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर हमने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और डो में से हमने थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेकर इसका एक रोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इस तरह से इसका जो रोल है वो बनाकर तैयार कर लिया है और इसको हम हाथों की हेल्प से हल्का सा चपटा कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने हल्का सा इसको प्रेस करते हुए चपटा सा कर लिया है और अब हम लेंगे चम्मच। जी हाँ, तो यहाँ पर हमने चम्मच का इस्तेमाल किया है। चम्मच को हमने इसके बीच सेंटर में रखना है। तो यहाँ पर हमने वही चम्मच का इस्तेमाल किया है जो हम खाने पीने में इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर हम पहले इसको ऊपर से कवर कर देंगे और फिर हम इसको साइडों से अच्छे से चिपका देंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको साइडों से चिपका देना है और फिर हम इसको हथेली पर रखकर हल्का सा रोल कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से कवर कर दिया है। तो लीजिए, हमारा चम्मच वाला नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ कि आपने एक बार भी चम्मच वाला नाश्ता नहीं बनाया होगा। तो प्लीज आप एक बार इस चम्मच वाले नाश्ते को जरूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, आपको इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और बहुत ही यूनिक नाश्ता बनकर तैयार होता है।
तो यहाँ पर हमने सारे इसी तरीके से चम्मच में रोल बनाकर तैयार कर ले रहे हैं। ये देखिए, एकदम यूनिक नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर हमने सारे डो का बस हल्का सा पोर्शन हाथ में लेना है और इसी तरह से हम सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, हमने इसी तरह से सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए, जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ़। तो गैस पर हमने एक लीटर के करीब पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी में अच्छे से बाउल आ चुका है। तो यहाँ पर हमने जो चम्मच वाला नाश्ता बनाकर तैयार किया था, वो एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। तो टोटली हमारे यहाँ पर पाँच चम्मच बनकर तैयार हुए हैं, यानी कि पाँच चम्मच नाश्ते वाले बनकर तैयार हो चुके हैं। तो उसको हम एक एक करके इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको यहाँ पर हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाएँगे। तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल से क्या होगा, ये आपस में चिपकेंगे नहीं। तो यहाँ पर हम इसको कवर कर देंगे। कवर करके हम इसको पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। पाँच मिनट हो चुके हैं तो इसको हम खोल कर देखते हैं। गैस की फ्लेम को हमने कर दिया है बंद और एक एक करके सारे नाश्ते को हम बाहर निकाल लेंगे। नाश्ता हमारा अच्छे से स्टीम हो चुका है तो यहाँ पर हमने सारे नाश्ते को बाहर निकाल लेना है। सारे नाश्ते को हमने बाहर निकाल लेना है और बाहर निकाल कर हम इसको ठंडा होने देंगे। नाश्ता हमारा काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है तो यहाँ पर हम एक चम्मच उठाएँगे और चम्मच को उठाने के बाद हम हल्के से हाथों से इसको प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर बस हमें हल्का सा इसको प्रेस करना है, चम्मच को नीचे की ओर खींचना है और ये देखिए कितना बढ़िया हमारा जो नाश्ता है बनकर तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल भी बिखरा नहीं है और इसकी जो शेप है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आई है। तो यहाँ पर बस हम हल्के हाथों से चम्मच को हल्का सा प्रेस करेंगे और इस तरह से बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। तो यहाँ पर सारे नाश्ते को हमने इसी तरीके से निकाल लेना है। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल कर नाश्ता तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर हम लेंगे एक चाकू और चाकू की हेल्प से हम इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो ये देखिए बस हमें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। आपको अगर बड़े पीस चाहिए तो आप बड़े पीसेस में भी इसको कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारे नाश्ते को हमने इसी तरीके से कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको दूसरा तरीका भी बताऊँगी नाश्ते को कट करने का। तो यहाँ पर आप इसको हाथ में उठाकर इस तरीके से भी इसको कट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने दो तरीके आपको बताए हैं, आप चाहे तो किसी भी तरीके से इसको कट कर लीजिए। तो यहाँ पर ये देखिए कितने बढ़िया हमारे जो रोल है वो कट कर तैयार हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमने सारी स्टिक को अच्छे से कट कर लिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पर हमने एक पैन रखा है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब राई। राई अच्छे से क्रेकल हो जाएगी तो इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा। जीरा और राई दोनों को हम अच्छे से क्रेकल होने देंगे। इसको हमने यहाँ पर मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इसको मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम को हमने लो रखा है। लो फ्लेम करने के बाद जो सारी स्टिक हमने काटी थी उनको हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर हमें सारी स्टिक को इसमें ट्रांसफ़र कर देना है और इसको अच्छे से हम चला लेंगे। गैस की फ्लेम को अब हम कर देंगे मीडियम। तो यहाँ पर इसका जो फ्लेवर है वो दोगुना हो जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब नमक। साथ ही में इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च। आप चाहे तो इसकी जगह चिली फ्लेक्स का भी यूज़ कर सकते हैं।
और इसमें अब जाएगा आधी छोटी चम्मच के करीब गरम मसाला। गरम मसाला इसको बनाएगा बहुत ही ज़्यादा चटपटा। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा हुआ हरा धनिया। यहाँ पर आप चाहे तो ताजे हरे धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद हम इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से चलाएँगे। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर हमने अच्छे से चलाते हुए इसको मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने बेसन के पकौड़े, चीले वगैरह तो बहुत ज़्यादा खाए होंगे, लेकिन अगर आपको कुछ चटपटा खाने का मन है तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनकर तैयार होती है, मुँह का स्वाद बदल देगी, ऐसी रेसिपी है ये। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, गैस की फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ़ और इसको हम करेंगे सर्व। तो चलिए बिना देरी के हुए हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए, एकदम जो मुँह का स्वाद बदल दे, ऐसा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। एकदम चटपटा तीखा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो चुका है। सुबह की जल्दबाजी हो, आप इस नाश्ते को फ़ौरन बनाइए और खाइए। ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो आज का जो चटपटा सा नाश्ता है, वो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तरोताज़ा हो जाएँगे इसे खा के। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी गजब की पसंद आई होगी। अगर आज की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल Zaika apne kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जो लोग कम तेल में नाश्ता खाना पसंद करते हैं, उनके लिए तो ये फेवरेट नाश्ता है। ये बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हुआ है और खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी भी है। और आज का जो नाश्ता है, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है, क्योंकि हमने इसको कम तेल में बनाया है और बहुत ही ईजी तरीके से हमने इसको बनाया है। और खाने में मुँह का स्वाद बदल देगा ऐसा नाश्ता है ये। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनकर बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। सुबह की जल्दबाजी में आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा और नाश्ता कैसा लगा हमें अपना फीडबैक कमेंट के ज़रिए ज़रूर दीजिएगा। नाश्ता अच्छा लगा हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक, कमेंट और अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसको ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी ही नई नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।